दोस्तों, आपको अगर दुनिया में, समाज में बड़ा कार्य करना है या कोई महान कार्य करना है तो उसका बस एक ही उपाय है या एक ही रास्ता है कि आपको अपने कार्य से क्या करना होगा? प्यार। यानी कि अगर आप सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हो तो आपको किससे प्यार होना चाहिए? पढ़ाई से। आपको किससे प्यार होना चाहिए? रोज़मर्रा की हो रही गतिविधियों पे कि देश में क्या घटित हो रहा है, हमारे न्यूज़पेपर्स में क्या-क्या न्यूज़ ऐसी रही हैं कि जो हमारे एग्ज़ाम के लिए बहुत ज़रूरी है। इन सब चीज़ों को क्या करना है, आपको नोट करना है, उसको बार-बार देखना है। और ऐसे नहीं कि हम ये अपने भारी मन से कर रहे हैं। जब तक अपने भारी मन से करेंगे तब तक किसी चीज़ में सफलता नहीं मिलने वाली है, ये याद रखिएगा। तो नमस्कार, मैं हूं कपिल देव, स्वागत करता हूं आप सबका अपनी इस Environment Ecology की महत्वपूर्ण कक्षा में। तो दोस्तों, आज हम शुरू करने वाले हैं क्या? आज हम शुरू करने वाले हैं अपना एक्वेटिक इकोसिस्टम, यानी कि जो आपका जलीय पारिस्थितिकी तंत्र है उसके बारे में पढ़ने वाले हैं। अब इसमें भी हम क्या पढ़ेंगे दोस्तों? इसमें भी हम पढ़ने वाले हैं आपका क्या? इसमें भी हम पढ़ने वाले हैं एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म के बारे में जानेंगे कि भाई जो आपके जलीय जीव हैं वो कौन-कौन से होते हैं जो आ, बेहद चर्चा में रहते हैं या जिनके बारे में आपके एग्जाम में पूछा जाता है। फिर हम समझेंगे लेक इकोलॉजी को, फिर हम देखेंगे यूट्रोफिकेशन यानी कि किसको, सुपोषण को, सुपोषण देखेंगे कि सुपोषण क्यों होता है, कैसा होता है, क्यों यह चर्चा में रहा या क्यों यह बहुत खतरनाक माना जाता है। फिर हम देखेंगे हार्मफुल एल्गी ब्लूम को, जिसको बोलते हैं एच ए बी, यानी कि जो हानिकारक शैवाल प्रस्फुटन की घटना है वो कैसे होती है, क्यों होती है, इसके क्या लाभ हैं, क्या हानियां हैं, सारे जो एस्पेक्ट हैं उसको हम देखने वाले हैं। फिर हम देखेंगे क्या वेटलैंड इकोसिस्टम के बारे में जानेंगे, यानी कि जो आपका आर्द्रभूमि पारिस्थितिकी तंत्र है उसके बारे में जानेंगे, क्यों आर्द्र भूमियों के संरक्षण पे सरकार, चाहे वो केंद्र की सरकार हो चाहे वो राज्य की सरकार हो, क्यों इतना जोर दे रही है, क्यों आर्द्र भूमियों को इतना महत्वपूर्ण माना जाता है, क्यों आर्द्र भूमियों को लेके देश ही नहीं अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी जो है बहुत सारे कन्वेंशन होते हैं, बहुत सारी चर्चाएं होती हैं, उनके संरक्षण की बात होती है। फिर हम देखेंगे क्या दोस्तों, नेशनल वेटलैंड कंजर्वेशन प्रोग्राम के बारे में जानेंगे कि भैया राष्ट्रीय जो प्रोग्राम है किसके लिए, आपके आर्द्र भूमि के संरक्षण के लिए, वो क्या है, उसमें कौन-कौन सी चीज़ें और आ रही हैं, कौन-कौन से सरकारी या केंद्र सरकार द्वारा और प्रावधान किए गए हैं, ये सब सारी चीज़ें देखेंगे किसके लिए, वेटलैंड के संरक्षण के लिए। फिर हम मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड जानेंगे कि भैया मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड होता क्या है, क्यों यह चर्चा में रहा है, क्या भारत की कोई आर्द्र भूमि है या झीलें हैं जिनको मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड के अंतर्गत रखा गया है।
ये क्यों क्यों जो है इसके अंतर्गत लाया जाता है, क्या ये जो मॉन्ट्रक्स रिकॉर्ड है इसमें शामिल होना गर्व की बात है या इसमें शामिल होना चिंता की बात है, हम इसके बारे में जानने वाले हैं। फिर हम देखेंगे क्या कोरल रीफ्स के बारे में, यानी मूंगे के चट्टानों के विषय में पढ़ेंगे, क्यों जो है, चाहे वो आपका जो ज्योग्राफी का पेपर हो, चाहे वो आपका एनवायरनमेंट इकोलॉजी का पेपर हो या विषय हो, इसमें भी आप देखते हो कि जो आपका कोरल रीफ है वो एक हार्डकोर इशूज के रूप में जो है वो टारगेट किया जाता है। हम बहुत बार देखते हैं कोरल रीफ्स के बारे में पढ़ते हैं कि भाई वहाँ पे आर्टिफिशियल जो कोरल रीफ्स हैं उनको स्टैब्लिश किया गया। हम बहुत बार पढ़ते हैं कि जो आप ऑस्ट्रेलिया का द ग्रेट बैरियर रीफ है ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी तट पर, वहाँ पे कहा जाता है कि वहाँ पे कोरल रीफ जो कोरल्स हैं उनका क्या हो रहा है, डिप्लीशन हो रहा है या उनका क्षरण हो रहा है। ठीक, इससे कौन-कौन सी चिंताएँ उत्पन्न होती हैं, ये क्यों बनते हैं, इनमें और सहायक चीज़ें क्या हैं, बहुत सारी जानकारियाँ पढ़ने वाले हैं इसमें। ठीक है, तो चलिए आज शुरू करते हैं अपना हम क्या एक्वेटिक इकोसिस्टम के बारे में जानते हैं। अब जैसे हमने पहले क्या पढ़ा था, अपना टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम के बारे में देखा। टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम में देखा बहुत सारे वन देखे, घास भूमियाँ देखी, डिजर्ट देखे, डिजर्टिफिकेशन देखा और ठंडे डिजर्ट देखे, गर्म डिजर्ट देखे, तटीय जो आपके मरुस्थल है उनकी बात की हमने। फिर मैंग्रोव की बात की, भाई वो भी टेरेस्ट्रियल में आएगा लेकिन हालांकि एक कंजंक्शन एरिया है मैंग्रोव, उसकी बात की, उसके प्रावधानों को पढ़ा, बहुत सारी जानकारियां देखी जानी। तो जो आपका एक्वेटिक इकोसिस्टम है दोस्तों, ये भी क्या है, ये भी आपके पारिस्थितिकी तंत्र का ही एक हिस्सा है। यानी कि जिस तरह पारिस्थितिकी तंत्र होता है वहां पे भी जो बायोटिक एंड अबायोटिक फैक्टर्स जो वर्क करते हैं वो यहाँ भी, यानी कि आपके एक्वेटिक इकोसिस्टम में क्या करने वाले हैं, वर्क करेंगे। अब इसमें भी यानी कि जलीय पारितंत्र में तापमान, पोषक तत्वों की उपलब्धता, प्रकाश की तीव्रता, जल प्रवाह, लवणता आदि से क्या होता है, प्रभावित होता है। जाहिर सी बात है, जब आपका स्थलीय पारितंत्र जो था वो भी किससे, तापमान की उपलब्धता हो गई, जल की उपलब्धता हो गई, या फिर देखा जाए जो उनके पोषक तत्व हैं उसकी उपलब्धता हो गई, ये सबसे क्या था, प्रभावित था। तो इसमें भी क्या है, आपका जो जलीय पारितंत्र है इसमें भी लवणता हो गया जैसे, और क्या हो गया, ड्रिफ्ट यानी प्रवाह जो है, इससे भी क्या होगा, ये प्रवाहित होता है। तो अब इसके बारे में देखेंगे कि जिस तरह आपका स्थलीय पारिस्थितिकी तंत्र था उसमें भी क्या चीजें थी, बहुत सारे बायोटिक अबायोटिक फैक्टर थे, काम कर रहे थे, इसमें भी वही सारी चीजें हैं, आपने देखा। अब हम क्या देखेंगे कि जो टाइप्स ऑफ एक्वेटिक इकोसिस्टम हो कितने प्रकार के होते हैं, यानी कि कितने प्रकार से जो एक्वेटिक सिस्टम है उनको काउंट किया जा सकता है, गिना जा सकता है। पहला तो हम किसको कर सकते हैं, क्लीन वाटर इकोसिस्टम, ठीक, क्लीन वाटर इकोसिस्टम की बात करेंगे, यानी कि साफ जल पारिस्थितिकी तंत्र की बात करेंगे। साफ जल पारिस्थितिकी तंत्र में कौन कौन सा आएँगे दोस्तों? ये लेंटिक या लोटिक, ठीक है। लेंटिक का मतलब है प्रवाहित, लेंटिक का मतलब है रुका हुआ, लेंटिक का तात्पर्य है रुका हुआ जल, ठीक है, रुका हुआ जल, रुका हुआ जल, यानी कि इसमें क्या आ जाएगा आपका, जैसे पॉन्ड्स, तालाब आ गए जो चारों तरफ से बंद हैं, छोटे तालाब आ गए, इन सबको क्या बोलेंगे? लेंटिक बोलेंगे। और जो लोटिक होता है, लोटिक क्या होता है आपका? लोटिक होता है प्रवाहित, ठीक है, प्रवाहित जल, ठीक है, जो बहता हुआ जल है, ठीक है, प्रवाहित जल, यानी कि स्वच्छ जो आपका जलवायु जो जलीय पारितंत्र है उसमें लोटिक और लेंटिक यानी कि रुका हुआ और प्रवाहित जल, जिसमें क्या होगी, सैलिनिटी नहीं होगी या जो स्वच्छ होगा, पारदर्शी होगा, उसको क्या बोलेंगे आपके? क्लीन वाटर इकोसिस्टम। दूसरा क्या होगा दोस्तों, ट्रांजिशनल इकोसिस्टम की बात करता है ये, ठीक। अब एस्चुअरी है, जैसे एस्चुअरी की बात कर ली जाए, अब जैसे ट्रांजिशनल की बात करेगा तो वहाँ पे आपके दिमाग में एक चीज ये आनी चाहिए, जब ट्रांजिशनल की बात हो रही है तो दो पारिस्थितिकी तंत्रों का क्या हो, होगा वहाँ पे, मिलन होगा, यानी कि इनका जोड़ होगा, और उसको क्या बोलेंगे, जंक्शन एरियाज, ठीक है। ट्रांजिशन की बात कर रहा है तो आपको नए नए शब्द मिलेंगे इसमें, जैसे क्या है, एस्चुअरी की बात करता है, ठीक है। ये आपका क्या है, नदी और समुद्र पारिस्थितिकी तंत्र का क्या है, मिलाप है। जहाँ पे नदी और समुद्र पारिस्थितिकी तंत्र मिलेंगे वहाँ पे क्या बनेगी आपकी एस्चुअरी, ठीक है। ये बात करता है वेटलैंड, ठीक है, यानी कि आर्द्र भूमि की, ठीक, आर्द्र भूमि यानी कि ये कहाँ मिलेगा, या आपका टेरेस्ट्रियल और वाटर बॉडीज जहाँ आपस में मिलती हो वहाँ पे क्या होगा, आपका वेटलैंड क्रिएट होगा। फिर किसकी बात करता है, फिर बात करता है मैंग्रोव की। मैंग्रोव की जहाँ बात करेगा वहाँ पे क्या आएगा, फ्रेश वाटर इकोसिस्टम और जो आपका सॉल्ट वाटर इकोसिस्टम या सलाइन वाटर इकोसिस्टम जो होता है वो मर्ज करता है आपस में, तो वहाँ क्या क्रिएट होता है आपका मैंग्रोव, ठीक है। फिर क्या देखेंगे दोस्तों, जब ओशियन की बात आती है, जब यानी कि जब हम बात करेंगे लवणीय जल की या सॉल्ट वाटर इकोसिस्टम की बात करेंगे, तो ओशियन इकोसिस्टम वहाँ पे क्या होता है आपका, वो बहुत महत्व रखता है। अब इसमें क्या है दोस्तों, open ocean, coral reefs, barrier islands, shore line.
ठीक है, बैरियर आइलैंड हो गए, शोर लाइन यानी जो तटीय इलाका है आपका वो भी हो जाएँगे इसमें। ये क्या है, ये याद रखिएगा, ये लमड़ी है, ठीक है, लमड़ी जलीय जो पारिस्थितिकी तंत्र है उसके भाग हैं। ओपन ओशियन, भाई ओशियन है तो इसमें क्या होगा, सलाइन होगा ही, सलाइन तो होगा ही, और फिर कोरल रीफ्स केवल यहीं पाए जाएँगे। बैरियर आइसलैंड्स यानी कि जो कोरल रीफ्स के द्वारा जो बैरियर बनाए जाते हैं आइलैंड्स के लिए, आप देखेंगे, अभी दिखाऊँगा आगे, या फिर आप अपनी किताब में भी पढ़ोगे, जो बैरियर, बैरियर आइलैंड होते हैं वो किस तरह से होते हैं। फिर आपका जो तटीय इलाका है वहां पे भी क्या होगा, लमड़ी जो एक तरह से देखा जाए तो जलीय इकोसिस्टम होगा, या जो आपका एक्वेटिक जो ओशियन इकोसिस्टम है वो क्या है, शोर लाइन इकोसिस्टम यानी कि लमड़ी इकोसिस्टम होगा। अब इसमें भी क्या है दोस्तों कि जो आपका एक्वेटिक इकोसिस्टम है इसको कौन-कौन से फैक्टर जो है वो प्रभावित करते हैं। पहला क्या है, पहला टेम्परेचर। टेम्परेचर क्या करेगा दोस्तों, भाई प्रभावित करता है कि नहीं करता है, आप ये बताइए। सबसे बड़ी बात कि जीव जंतुओं के मेटा, मेटाबॉलिज्म के लिए या उनके प्रजनन के लिए टेम्परेचर जो है वो बहुत जरूरी है, उनके विकास की वृद्धि के लिए टेम्परेचर जो है क्या दोस्तों, बहुत जरूरी है। अब जब हम बात कर रहे हैं किसकी, एक्वेटिक की, तो एक्वेटिक में क्या होगा कि यहाँ पे तापमान जो है वो क्या होता है दोस्तों, तापमान धीरे धीरे बढ़ता है, ठीक है, धीरे धीरे बढ़ेगा, धीरे धीरे बढ़ेगा मतलब यानी कि जिस तरह से या जिस गति से आपके स्थल पे या आपके टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम पे टेम्परेचर का ज़्यादा होना या कम होना होता है, उसकी अपेक्षा आपके एक्वेटिक इकोसिस्टम में क्या होगा, तापमान के घटने और बढ़ने की दर जो है वो क्या होगी, कम होगी। यानी कि जल्दी गर्म नहीं होगा, गर्म होने में समय लेता है और ठंडे होने में भी क्या लेगा, ये समय लेगा, ठीक है। फिर सूर्य के प्रकाश की बात करते हैं, और ये भी है कि जो आपका तापमान है वो क्या होगा, प्रभावित करेगा किसको, जीवों को, जो उसमें एक्वेटिक इकोसिस्टम में ऑर्गेनिजम्स रह रहे हैं उनको प्रभावित करता है। इससे क्या होगा, इससे उनकी जो जनसंख्या है दोस्तों, याद रखिएगा, उनकी जो जनसंख्या है वो क्या होगी, या तो बढ़ेगी अगर तापमान पर्याप्त मात्रा में है या तापमान सही ढंग से प्राप्त हो रहा है तो वहां पे जीव जंतुओं की संख्या में क्या होगी, वृद्धि होगी। और यदि वही तापमान जो है गिर जाए या नीचे चला जाए, यानी कि अगर 17 डिग्री सेल्सियस चाहिए, अगर वही तापमान जो है आपका कितना हो जाए, 14 डिग्री सेल्सियस हो जाए, तो वहां पे क्या होगी, जनसंख्या में गिरावट देखने को आपको मिलने वाली है, ठीक है। अब सूर्य के प्रकाश की बात कर ली जाए कि भैया जिस तरह से स्थल पे सूर्य का प्रकाश बिना किसी अवरुद्ध को अवरुद्ध हुए प्राप्त होता था। कहाँ पे? जो वहाँ के ऑर्गेनिजम्स थे, जो वहाँ पे आपके बायोटिक अबायोटिक घटक थे, सबको जो है सनलाइट कैसे प्राप्त होती थी, डायरेक्टली जो है आपको मिलती थी। अब जब एक्वेटिक की बात करेंगे तो यहाँ पे क्या बात करेंगे दोस्तों, एक झील की बात अगर कर लें तो ये देखिए यहाँ पे क्या है, यहाँ पे वाटर है, ठीक है, ये आपका वाटर है और ये एक झील की तली है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होगा दोस्तों, जब सूर्य का प्रकाश जैसे होता है अपना, सूर्य है जैसे ये, ये आपका सूर्य हो गया, तो सूर्य का प्रकाश केवल 200 मीटर, याद रखिएगा केवल 200 मीटर तक क्या होगा, पेनिट्रेट करता है या 200 मीटर तक ही पहुँचता है। कहां तक? 200 मीटर तक, ठीक है। इसको बोलते हैं क्या, फोटिक जोन, ठीक है, फोटिक जोन बोलते हैं इसको। जहाँ तक सूर्य के प्रकाश की उपलब्धता होगी एक्वेटिक इकोसिस्टम में, उसको बोला जाएगा फोटिक जोन। और ठीक उसके नीचे यानी कि जहाँ पे प्रकाश की उपलब्धता नहीं है वहाँ पे उसको क्या बोला जाएगा, अफोटिक जोन, ठीक है, अफोटिक जोन। यानी इसको बोलते हैं प्रकाशीय, प्रकाशीय क्षेत्र, और इसको क्या बोलेंगे, अप्रकाशीय क्षेत्र, अप्रकाशीय क्षेत्र, ठीक दोस्त। चलिए अब ये भी क्या करता है दोस्तों, ये भी प्रभावित करता है, क्योंकि श्वसन की जो क्रिया होगी भाई वो तो सब पूरे आपके पारितंत्र जो आपका एक्वेटिक इकोसिस्टम है वहाँ पे होनी है, लेकिन यहाँ पे श्वसन भी होगा, यानी कि जो आपका फोटिक जोन है यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे श्वसन भी होगा, और क्या होगा दोस्तों, यहाँ पे जनन भी होगा, और क्या होगा, यहाँ पे वृद्धि भी होगी। किसका, आपके जो एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म है उनका, कहाँ पे, फोटिक जोन में, ठीक। अब हम बात करते हैं किसकी, सैलिनिटी की बात करेंगे। सैलिनिटी भैया आपका क्या है, यानी कि लवणता की बात करेंगे कि कितना खारा है, कितना पानी है। तो क्या सैलिनिटी जो है वो क्या करती है इसको, आ, लवणता क्या एक्वेटिक इकोसिस्टम को प्रभावित करती है? बिल्कुल करती है। अब देखा जाए तो सैलिनिटी में क्या है, जीरो डिग्री सेल्सियस की बात जैसे हम कर लें तो यहाँ पे क्या है कि इस पे मापा गया कि चौदह दशमलव छह माइक्रोग्राम प्रति लीटर जो है वो क्या है, आपके ऑक्सीजन की उपलब्धता है, ठीक है, क्या है, ऑक्सीजन की उपलब्धता, कहाँ पे, आपके एक्वेटिक इकोसिस्टम में।
एक्वेटिक इकोसिस्टम में, ठीक। अब ये जो उपलब्धता है वहां पे जीरो डिग्री सेल्सियस पे तापमान की, सॉरी ऑक्सीजन की उपलब्धता देखी जा रही है किसमें, सलाइन वाटर में या सैलिनिटी में। तो अब यहां पे दोस्तों क्या होगा, यहां पे किसकी हम बात कर लें, यहां पे बात करेंगे तो यह 150 टाइम यानी कि 150 गुना कम है। कहां से, जो आपका स्थलीय पारिस्थितिकी तंत्र है उससे, स्थलीय जो आपका पारिस्थितिकी तंत्र है वहां से 150 गुना कम है आपके एक्वेटिक इकोसिस्टम में, यानी कि ऑक्सीजन की उपलब्धता कम है, ठीक। अब वही डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन की बात कर लें, ठीक है, डिसॉल्व ऑक्सीजन की बात कर लें तो इसमें भी क्या करेगा, इसमें भी ये प्रभाव प्रभावित करता है कि भैया जो आपका डिसॉल्व ऑक्सीजन है, घुलित ऑक्सीजन कितना, 150 टाइम कम है किससे, आपके स्थलीय पारिस्थितिकी तंत्र है उससे। फिर बात करता है किसके, न्यूट्रिएंट्स की बात करेगा, ठीक है, न्यूट्रिएंट्स की बात करेगा यानी पोषक तत्वों की बात करेगा, पोषक तत्वों की बात करेगा कि ये क्यों जरूरी है। जाहिर सी बात है अगर एक्वेटिक इकोसिस्टम में पोषक तत्व जो है वो कम है, यानी कि आपके न्यूट्रिएंट्स क्या हैं, कम हैं, तो वहां पे उनकी उत्पादकता यानी जो आपके एक्वेटिक इकोसिस्टम है उसकी उत्पादकता या प्रोडक्टिविटी पे क्या होगा, असर पड़ेगा। उत्पादकता क्या होगी, कम होगी। पोषक तत्व अगर एक बैलेंस या संतुलित मात्रा में है, ठीक है, किसमें, बैलेंस की स्थिति में है, तो वहां पे उत्पादकता क्या होगी, वृद्धि होगी। और यदि पोषक या न्यूट्रिएंट्स इनकी वृद्धि ज्यादा हो गई या इनकी अधिकता ज्यादा हो गई तो भी क्या होगा दोस्तों, तो भी प्रोडक्टिविटी क्या हो जाएगी, यहां की प्रोडक्टिविटी कम हो जाएगी या कम होगी, किसकी, आपके एक्वेटिक इकोसिस्टम की, ठीक है। अब हम किसकी बात कर लें आगे, अब एक्वेटिक इकोसिस्टम हमने देख लिया, फैक्टर कौन कौन से होते हैं उनको भी देख लिया, टाइप्स कौन कौन से होते हैं जो आपके, जैसे हमने देखा किसमें फ्रेश वाटर इकोसिस्टम देख लिया, ट्रांजिशनल वाटर इकोसिस्टम देख लिया, और फिर क्या देखा एक्वेटिक यानी कि जो समुद्री आपका या, या कह लीजिए सलाइन वाटर इकोसिस्टम देख लिया। अब उसमें रहने वाले जो जीव जंतु हैं उनकी बात कर ली जाए, उनकी बात कर ली जाए तो जो आपके एक्वेटिक इकोसिस्टम ऑर्गेनिज्म रहते हैं, भाई यहाँ पे भी जैव विविधता है, पानी में भी यहाँ के जीव जंतुओं का की प्रकृति जो है वो क्या होगी, अलग होगी, शारीरिक बनावट अलग होगी, और श्वसन प्रजनन या वृद्धि करने की क्षमता वो अलग होगी। कहाँ से, आपके स्थलीय पारिस्थितिकी तंत्र से, क्योंकि हर इकोसिस्टम की अपनी अपनी विशेषताएं हैं ना भैया, यही तो जैव विविधता है।
क्यों दोस्त? ठीक, चलिए अब हम किसकी बात कर लें, जैसे हम बात करेंगे एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म की, तो सबसे पहले हम बात करते हैं किसकी, न्यूस्टन की। ठीक है, ये आप लोगों ने अक्सर देखा होगा अपने आसपास में, जहां पानी रुका हुआ है वहां पे आपने क्या हुआ, क्या होगा, देखा होगा कि ये न्यूस्टन, यानी इस तरह से देखो छोटे छोटे मच्छर या मकड़ियां पानी पे भागती हुई आपने देखी होंगी। ये गारंटी है कि आपने देखा ही होगा इसको। इनको बोलते हैं क्या, न्यूस्टन। याद रखिएगा, इनको क्या बोलेंगे, न्यूस्टन बोलेंगे। ठीक है, अब ये क्या है दोस्तों, पानी की सतह पर, ठीक है, पानी की सतह पर, surface film of the water, यानी कि पानी की सतह पर पाए जाते हैं। कौन से आपके, न्यूस्टन। ठीक है, याद रखिएगा, न्यूस्टन आपके कहां पाए जाएंगे, पानी की सतह पर। और क्या है इसमें, जैसे व्हील बीटल है, वाटर स्ट्राइडर है, कुछ मकड़ियां होती हैं, ठीक है, वो आते हैं, यानी कि जो पानी की सतह पे चलने वाले जीव हैं उनको क्या बोला जाएगा, उनको बोला बोला जाएगा न्यूस्टन। ठीक है, अब पेरीफाइटन्स की बात कर लें। ठीक है, पेरीफाइटन क्या होते हैं भैया, पेरीफाइटन आपने देखा होगा, जो हमारी गांव का नलकूप होता है ना, उसके आसपास जाओ, जो पाइप होते हैं वहां पे देखो तो आसपास जो काइयां लगी होती हैं, या इस तरह से नदी नदी में जाओ तो नदी में भी ऐसी काइयां मिलती हैं, तो इनको क्या बोला जाता है, इनको पेरीफाइटन बोला जाता है। ठीक है, यह क्या है, शैवाल, साइनोबैक्टीरिया, हेट्रोट्रॉफिक रोगाणु, ठीक है, यानी कि हेट्रोट्रॉफिक जो माइक्रोब्स हैं, और अपरद का एक जटिल मिश्रण है जो अधिकांश जलीय पारिस्थितिकी तंत्रों में जलमग्न सतहों के या उनसे जुड़ा होता है या उनके पास उस, उपस्थित होता है। आपने देखा होगा, ये पुराने तालाब होंगे तो आप उसमें देखोगे, ठीक है, जहां से मतलब सफाई नहीं होती है कई कई साल तक। या आप नदी या किसी पुराने पुल के पास जाओ, अगर आपके आसपास गांव के या शहर के आसपास कोई पुल है तो वहां पे आप जाओ, वहां पे ऐसी स्थितियां देखने को मिलेंगी। तो इनको क्या बोलते हैं दोस्तों, इनको पेरीफाइटन बोलते हैं। ठीक है, ये इस तरह से होती है, इस तरह से दिखती है, यानी कि जो आसपास की चट्टानी सतहें होती हैं उनसे क्या हो जाती हैं, चिपक जाती हैं। ठीक, चलिए फिर हमने क्या देखा आगे, हम देखेंगे आगे प्लैंकटन्स। ठीक है, प्लैंकटन्स के बारे में जान लीजिए कि ये समुद्र के आसपास यानी कि आसपास के क्षेत्रों में रहते हैं या सतह पे रहते हैं। ठीक है, सतह में रहते हैं और आसपास के क्षेत्रों में रहते हैं, याद रखिएगा। अब ये क्या है दोस्तों, ऐसे जीव हैं जो समुद्र की सतह पर या उसके आसपास तैरते हैं। अधिकांश प्लवक, यानी जो आपके प्लैंकटन्स हैं, सूक्ष्मदर्शी होते हैं। प्लैंकटन्स को दो भागों में विभाजित किया गया है, ठीक है भैया। अधिकांश जो प्लैंकटन्स हैं या कवक प्लवक, जो आपके प्लवक यानी समुद्री जो ऑर्गेनिज्म हैं छोटे छोटे, जो प्लवक बोले जाते हैं आपके प्लैंकटन्स, ये क्या होते हैं? पारदर्शी भी होते हैं और इनको दो भागों में बांटा जाता है। पहला क्या है दोस्तों? पहला है आपका फाइटोप्लैंक्टन्स यानी कि पादप प्लवक, ठीक है। क्या बोलते हैं इसको? पादक प्लवक, पादक प्लवक बोलेंगे। और दूसरा क्या है आपका? जीव प्लवक यानी कि जू प्लैंकटन, ठीक है। दूसरा क्या है? जीव प्लवक। अब जैसे हम देख लें कि जो आपका पादप प्लवक क्या होता है दोस्तों, पादप प्लवक वो होता है जो एक तरह से सूर्य के प्रकाश में अपना क्या बनाएगा? खाना बनाएगा, ठीक है। और जो आपके जू प्लैंकटन्स होते हैं वो किस पे डिपेंड करते हैं? वो आपके फाइटोप्लैंक्टन्स पे जो है वो डिपेंडेंट रहते हैं, ठीक। ये बहुत छोटे होते हैं, बहुत छोटे होते हैं, जो आपको किससे माइक्रोस्कोप की सहायता से ही क्या होते हैं, दिखते हैं। चलिए अब हम किसकी बात कर लें? नेक्टन्स की बात कर लें, ठीक है। नेक्टन्स की बात करें तो ये क्या है दोस्तों? ये आपके सबसे शक्तिशाली जीवों की बात करता है। किसमें? जो आपके एक्वेटिक सिस्टम, जो आपका एक्वेटिक इकोसिस्टम है उसमें रहने वाले सबसे शक्तिशाली कशेरुकी जो जीव हैं उनकी बात करता है। सबसे शक्तिशाली कशेरुकी जीव उनकी बात करता है, ठीक है। अब ये क्या होते हैं? ये स्वतंत्र समुद्री जीव हैं। क्या है दोस्तों? स्वतंत्र समुद्री जीव है। पहला तो क्या है, ये शक्तिशाली है, शक्तिशाली हैं ये। फिर क्या है दोस्तों, ये स्वतंत्र हैं। फिर ये क्या करते हैं दोस्तों, ये धारा के विपरीत, याद रखिएगा, धारा के विपरीत, धारा के विपरीत तैरते हैं। जब आपके नेक्टन्स की बात आ जाए तो यहाँ पे बात किसकी होगी? शक्तिशाली जीवों की बात होगी जो आपके एक्वेटिक इकोसिस्टम में रहते हैं। और दूसरी क्या होगी इनकी विशेषता, ये स्वतंत्र होते हैं, कहीं भी विचरण करने के लिए स्वतंत्र हैं। और साथ ही साथ ये क्या है दोस्तों, ये धारा के विपरीत जो है क्या करते हैं, तैरते हैं। ये मुख्य रूप से क्या होते हैं, कशेरुकी जीव होते हैं, कशेरुकी जीव होते हैं। अब जैसे कौन से शक्तिशाली जीवों की बात कर रहे थे हम, तो क्या है, वेल, डॉल्फिन्स, समुद्री जो आपके लायंस होते हैं उनकी बात कर रहे हैं। और जैसे कि आपका जो शार्क है उनकी बात हो रही है, ठीक है।
ये मुख्य रूप से देखा जाए तो ज़्यादा गहराई में नहीं पाए जाएँगे। व्हेल जो है वो ज़्यादा गहराई में नहीं पाई जाएगी, आपकी जो आपके शार्क्स होती हैं वो ज़्यादा गहराई में नहीं पाई जाती हैं, जो आपके डॉल्फिन्स होते हैं वो ज़्यादा गहराई में नहीं पाई जाती हैं। ठीक है, ये हो गई नेक्टन्स की बात। अब बेंथोस की बात कर ली जाए, ठीक दोस्त, बेंथोस की बात अगर करते हैं हम तो बेंथोस यानी कि जो जो आपका समुद्र है या जो आपका एक्वेटिक इकोसिस्टम है उसके कहाँ पे, उसके सत, मतलब सबसे निचले सतह पे, ठीक है, कहाँ पे, सबसे निचले सतह पे कहाँ ये पाए जाते हैं, यानी समुद्र तल पर। देखिए ये ऐसे जीव हैं जो समुद्र तल पर या उसके ऊपर रहते हैं, ठीक है, समुद्र तल से सटे हुए रहते हैं या समुद्र तल से चिपके हुए रहते हैं। और इनके बारे में सबसे बड़ी विशेषता है कि जितनी भी आ, एक तरह से देखी जाए तो जो आपके एक्वेटिक इकोसिस्टम की क्या है, बायोडाइवर्सिटी है, जो आपके एक्वेटिक इकोसिस्टम की बायोडाइवर्सिटी है उसका 16% या उसके 16% जीव क्या हैं, बेंथोस हैं या बेंथिक हैं। याद रखिएगा, इनकी जो बायोडाइवर्सिटी है वो संपूर्ण आपके जो एक्वेटिक सिस्टम है, संपूर्ण जो आपका जलीय पारिस्थितिकी तंत्र है, 16%, सोचिए कितनी विविधता है यहाँ पे, 16% केवल क्या है, बेंथोस हैं। ठीक, चलिए अब हम क्या देखेंगे, अब हम देखेंगे लेक इकोलॉजी या लेक इकोसिस्टम कि भैया समुद्र की इकोलॉजी देख ली हमने, वहां पे कौन कौन से जीव पाए जाएंगे। भाई नेक्टन देख लिया, बेंथोस देख लिया, पेरीफाइटन्स देख लिए, फाइटोप्लैंक्टन्स देख लिया, जू प्लैंक्टन्स देख लिया। अब एक चीज और याद रखिएगा दोस्तों, जो आपका फाइटोप्लैंक्टन्स था इसमें क्या है दोस्तों, ये सबसे अधिक प्रजनन करने वाले क्या है, सबसे अधिक प्रजनन करते हैं ये कौन, जो आपके फाइटोप्लैंक्टन्स हैं। और जो आपके एक तरह से देखा जाए जो देख फाइटोप्लैंक्टन में जू प्लैंक्टन्स हैं, जू प्लैंक्टन्स वो बहुत छोटे होते हैं, यानी कि एक मिलीमीटर से लेके वो कई मीटर तक हो सकते हैं। यानी कि एक मिलीमीटर यानी कि एक छोटे से जीव की बात कर ली जाए या एक झींगे की बात कर ली जाए या एक छोटी मछली की बात कर ली जाए, फिर या एक व्हेल की बात कर ली जाए, ठीक है, एक व्हेल की बात कर ली जाए, तो ये क्या है आपके जो आ, देखा जाए तो जू प्लैंक्टन्स है। ठीक, अब हम बात करेंगे किसकी, अब हम बात करने वाले हैं आपके लेक इकोसिस्टम की। ठीक है, लेक इकोसिस्टम की बात करें तो इसमें क्या विशेषता होती है भैया, ये क्या है, स्थिर जल पारिस्थितिकी तंत्र है। यानी कि जब झील की बात कर ली जाए तो ये क्या है, स्थिर जल पारिस्थितिकी तंत्र की बात करता है। यानी कि क्या, यानी कि बात कर रहा है आपके किसके, लेंटिक वाटर सिस्टम की, ठीक है। ये क्या है आपका? स्थिर जल पारिस्थितिकी तंत्र है। अगर झील की बात हो रही है तो वहां पे अगर स्थिर जल जल पारिस्थितिकी तंत्र की बात आ जाए या ऐसे आपके सामने ऑप्शंस आ जाएं तो आपको इसमें घबराना नहीं है, इसको सीधे लगा देना है। क्या स्थिर जल पारिस्थितिकी तंत्र है? हाँ भैया, ये स्थिर जल पारिस्थितिकी तंत्र है। और जो मीठे पानी की झील है उसमें घुले हुए लवणों की बहुत क्या होती है, कम मात्रा होती है, ठीक है। अब झील की बात करते हैं जैसे हम, तो वहां पे क्या हो जाएगी, मीठे पानी की झील, खारे पानी की झील, हम अक्सर पढ़ते रहते हैं न्यूज़पेपर्स में या अपने जो किताबें हैं उसमें। तो खारे पानी की झील जहाँ होगी वहां क्या होगी, लवणों की मात्रा ज्यादा होगी, इसलिए उसको क्या बोला गया, खारे झील बोले गए। और जहां बोला गया मीठा जल या मीठे पानी की झील, तो वहां पे क्या होगा, जो डिजॉल्व जो सैलिनिटी है वहां पे वो क्या होगी, कम होगी, यानी कि लवणों की मात्रा उस झील में क्या होगी, कम होगी, इसलिए उसको क्या बोला गया, मीठे पानी की झील, ठीक। अब जब हम बात करते हैं किसकी, बात करते हैं उष्णकटिबंधीय जो आपकी देखा जाए तो झील है या उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में पाई जाने वाली जो झील है उनकी सतह का तापमान जो है कभी भी 40 डिग्री सेल्सियस से नीचे नहीं जाता, ठीक, ये याद रखिएगा, या ये बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है आपके, ठीक। Surface temperature never falls below 40 degree Celsius, याद रखिएगा। अब जब हम बात करेंगे किसकी, जब हम बात करेंगे समशीतोष्ण झील की, तो वहां पे क्या होगा दोस्तों, ज्यादा नहीं बदलेगा, केवल माइनस वन डिग्री सेल्सियस या प्लस टू डिग्री सेल्सियस, इसी हिसाब से क्या होगा, बदलता रहता है, ठीक है। यहां पे ज्यादा तापमान का बदलाव नहीं होता है। अब जब हम बात करेंगे किसकी, जब हम बात करेंगे शीतोष्ण की, किसकी, शीतोष्ण की, शीतोष्ण झील की बात करेंगे या शीतोष्ण क्षेत्र में पाए जाने वाले झीलों की बात करेंगे, तो यहाँ क्या देखेंगे दोस्तों कि यहाँ की जो झीलें होती है उनकी सतह क्या होती है, बर्फ से जमी हुई होती है, उनकी सतह बर्फ से जमी हुई होती है। लेकिन यहाँ भी आपका एक्वेटिक इकोसिस्टम या देखा जाए तो जो जलीय जीव ऑर्गेनिजम्स हैं वो भी क्या होंगे, पाए जाते हैं, क्योंकि सतह के एक भाग पे ही क्या होगी, एक स्थिति में ही आपके बर्फ जमी होगी, लेकिन नीचे जल होगा जिसमें आपकी मछलियां, जीव जंतु क्या होंगे, वो वहां पे पाए जाते हैं, वहां पे पाए जाएंगे। क्यों? क्योंकि नीचे जो झील की सतह है उसका तापमान क्या होगा, वो कम नहीं होता है, एक तरह से बराबर या गर्म रहता है, वो केवल ऊपरी सतह जम जाती है और निचली सतह में मछलियां, वहां पे जो ऑर्गेनिजम्स हैं वो क्या हो जाएंगे, मिलते रहते हैं आपको, ठीक है। चलिए अब जैसे कि different areas of the lake की बात अगर कर ली जाए कि भैया एक झील है, उसमें कौन कौन से एरिया की बात होती है। अब झील है तो भाई उसका क्षेत्र भी होगा कुछ कि भैया ये किनारा है, ये सतह है, ये गहराई है, ऐसे तो होता है ना। जैसे हम बात कर लें किसकी, हम अगर झील के एरिया की बात करें तो सबसे पहले क्या आता है आपका लिटोरल जोन, यानी कि इसको हिंदी में क्या बोलते हैं दोस्तों, इसको हिंदी में बोलते हैं वेलांचली, वेलांचली क्षेत्र, ठीक है, वेलांचली क्षेत्र बोलते हैं इसको, वेलांचली क्षेत्र। अब वेलांचली क्षेत्र क्या है दोस्तों, ये देखिए, ये आपका वेलांचली क्षेत्र है जो आपका एरिया है इधर। अब इसकी बात कर रहा है तो ये क्या है, अपर एरिया, यानी कि जो आपका झील है वो उसका क्या है, अपर एरिया वेलांचली क्षेत्र बोला जाता है या लिटोरल जोन बोला जाता है। अब यहाँ पे क्या होगी, बायोडाइवर्सिटी वो ज्यादा होगी। बायोडाइवर्सिटी क्या है, यहाँ पे द बायोडाइवर्सिटी ज्यादा होगी, यहाँ पे ऑक्सीजन क्या होगी, ज्यादा होगी, टेम्परेचर ज्यादा होगा, सनलाइट ज्यादा प्राप्त करेगा, ठीक। और जो यहाँ पे एक्वेटिक प्लांट्स हैं या एक्वेटिक जो ऑर्गेनिजम्स हैं वो यहाँ पे क्या हो जाएंगे, ऑर्गेनिजम्स जो होते हैं वो यहाँ पे ज्यादा मिलेंगे आपके, ठीक है। अब जब हम बात करेंगे लिम्नेटिक क्षेत्र की, यानी कि इसकी लिम्नेटिक जोन, लिम्नेटिक क्षेत्र जिसको बोला जाता है, तो यहां पे क्या होगा दोस्तों, यह आपका एक तरह से प्रकाशिक, जो प्रकाशीय मैंने बताया था आपको ना, फोटिक जोन, प्रकाशीय क्षेत्र, ठीक है, ये प्रकाशीय क्षेत्र है। यहाँ पे भी क्या होंगे आपके जो जलीय जीव जंतु हैं, मछलियां हैं, वो पाए जाएंगे। और यहाँ तक जो है सूर्य का प्रकाश पेनिट्रेट करेगा या सूर्य का प्रकाश यहाँ तक क्या होगा, उपलब्ध होगा, ठीक। अब आगे देखते हैं दोस्तों, आगे देखते हैं कि भैया जो अगला जोन आपका है वो क्या है, प्रोफंडल, ठीक है, प्रोफंडल जोन। जब प्रोफंडल जोन की बात आएगी तो यहां पे क्या देखा जाएगा, अब यहां पे लाइट क्या है, खत्म हो जाती है या कम होना शुरू हो जाती है, और ऑक्सीजन क्या होगी, ऑक्सीजन भी कम होना शुरू हो जाएगी। डिसॉल्विंग ऑक्सीजन होती है या जल में जो घुलित ऑक्सीजन है वो क्या होगी, कम होती जाएगी। और थोड़ा सा ठंडा जो कम ठंडा होगा और लेक जो प्लांट्स हैं वहाँ पे क्या होंगे, पाए जाएँगे। यानी कि जो आपके लेक के प्लांट्स हैं उस क्षेत्र में, लिम्नेटिक क्षेत्र में, वो भी क्या होंगे, पाए जाएँगे, लेकिन वहाँ पे प्रकाश की उपलब्धता हो, ऑक्सीजन की उपलब्धता हो, ये क्या होगी, कम होगी। फिर लास्ट में किसकी बात करता है, बेंथिक जोन की बात करता है, यानी कि जो आपका तलीय क्षेत्र है उसकी बात करेगा। ठीक है, ये क्या है, एक तरह से देखा जाए तो जो अनपब्लिश्ड एरिया है, यानी कि इसके बारे में ज्यादा कुछ कहा नहीं जा सकता ये कैसा होगा। ठीक है, अब यहाँ पे क्या होगा, एक तो सूर्य के प्रकाश की पेनिट्रेशन वहाँ तक पहुँच नहीं रही है, तो ज़ाहिर सी बात है वहाँ क्या होना है, सूर्य के प्रकाश की उपलब्धता नहीं होगी। ठीक, सूर्य के प्रकाश की उपलब्धता नहीं होनी है वहाँ पे। और फिर यहाँ पे क्या होगा, बेसिक यानी कि देखा जाए तो यहाँ पे जो ऑर्गेनिजम्स हैं वो नहीं पाए जाते हैं, चाहे वो आपके पादप हो, चाहे वो मछलियाँ हो, चाहे एक तरह से जो बायोडाइवर्सिटी, लेक की बायोडाइवर्सिटी वहाँ पे क्या होगी, कम होगी। और यहाँ पे क्या होंगे, केवल अपघटक होंगे। ठीक, अपघटक होंगे आपके कहाँ, बेंथोस या बेंथिक एरिया में। जो लेक है उसके बेंथिक एरिया में क्या होंगे, आपके अपघटक होंगे। ठीक, चलिए अब टाइप्स ऑफ लेक्स की बात कर ली जाए। अगर झील पारिस्थितिकी तंत्र की बात कर रहे हैं और झील के प्रकार की बात न की जाए तो ये ये भी क्या है, एक तरह से अनुचित है या सही नहीं है। जब ऐसे प्रश्न बनेंगे आपके सामने जो आपकी झीलों के प्रकार हैं, पहले तो आप झील के प्रकार देख लीजिए, झील के प्रकार कौन कौन से हैं। पहला है जो आपका ओलिगोट्रॉफिक, दूसरा है मीजोट्रॉफिक और तीसरा है यूट्रॉफिक। ठीक है, ये तीन प्रकार के आपके क्या हैं, तीन प्रकार की झीलें हैं। अब इनसे भी क्या करेगा आयोग, प्रश्न बना सकता है कि मेसोट्रॉफिक में आपके पोषण की जो है अधिकता होती है या उत्पादकता सर्वाधिक होती है, या यहाँ पे ऑक्सीजन जो है वो सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है लेकिन पीने लायक जल नहीं होता है। ये इस तरह से जो है वो आपके लिए क्या करेगा, विकल्प बनाएगा या ऑप्शंस बनाएगा। अब जब बात करते हैं पहले प्रकार की, ठीक है, पहले पहला प्रकार हमारा कौन सा है, ओलिगोट्रॉफिक। ठीक है, ये सबसे एक तरह से देखा जाए तो बहुत आदर्श स्थिति है किसी झील की, किसी झील की आदर्श स्थिति है। तो यहाँ पे क्या होता है दोस्तों, यहाँ पे होगा आपका जो एक तरह से देखा जाए जो आपका ओलिगोट्रॉफिक है, उत्पादकता दिख रही है आपको यहाँ पे, उत्पादकता कुछ नहीं दिख रही है। चलिए अब उत्पादकता यहाँ पे क्या है होगी दोस्तों, उत्पादकता कम होगी। ठीक है, उत्पादकता कम होगी। जलीय जीव क्या है? वो भी कम होंगे। फिर यहाँ पे अगर देखा जाए तो जो आपके न्यूट्रिएंट्स यानी कि जो आपके पोषक, इसको पोषक बोला जाता है, पोषक तत्व तो क्या होंगे? वो कम होंगे। जब पोषक तत्व तो कम है तो उपलब्धता अपने आप प्रभावित होगी, उपलब्धता होगी ही नहीं, या सॉरी उत्पादकता, प्रोडक्टिविटी होगी नहीं। भाई प्रोडक्टिविटी करने के लिए पोषक तत्वों का तो होना ज़रूरी है ना कि जब भाई वृद्धि नहीं करेगा, विकास नहीं करेगा तो कैसे उत्पादकता बढ़ाएगा वो? ठीक? फिर क्या होता है दोस्तों, यहाँ पे जो देखा जाए तो ऑक्सीजन, जो आपकी ऑक्सीजन है वो क्या है? ऑक्सीजन की उपलब्धता ज़्यादा होगी, ठीक है? ऑक्सीजन की उपलब्धता ज़्यादा होगी और जो जल है, इस झील का जो जल है वो क्या होगा? स्वच्छ होगा, यानी पीने योग्य जल होगा, पीने योग्य जल होगा ये। और क्या होगा यहाँ, या ओलिगोट्रॉफिक की बात हम कर रहे हैं तो ओलिगोट्रॉफिक में क्या होना है दोस्तों? और ओलिगोट्रॉफिक में होगा कि जल जो है वो क्या होगा? पारदर्शी होगा। जल जो है वो क्या होगा? पारदर्शी होगा, ठीक है। अब जैसे हम उदाहरण के तौर पे क्या देख लें, ओलिगोट्रॉफिक में उदाहरण के तौर पे क्या देखा जा सकता है? एक है झील जयसमंद, ठीक है, जयसमंद और चिल्का झील। अब आपके लिए ये क्या है, होमवर्क है कि भैया जयसमंद और चिल्का झील ये कहाँ अवस्थित हैं, ठीक। चलिए अब हम बात करते हैं किसकी, मीजोट्रॉफिक की, यानी अपने दूसरे प्रकार की झील की बात कर लें। पहले प्रकार में तो हमने देखा भैया बहुत अच्छी स्थिति है, दूसरे प्रकार में देख लें मीजोट्रॉफिक में, इसमें क्या होगी दोस्तों, उत्पादकता। अगर उत्पादकता देख ली जाए तो क्या होगी, मध्यम होगी, यानी कि जो आपका मेसोट्रॉफिक था उससे थोड़ा सा अधिक होगी, ठीक है। और किसकी बात कर, करें हम यहाँ पे, उत्पादकता की बात हो गई। फिर पोषक जो तत्व हैं उनकी बात कर ली जाए, पोषक की उपस्थिति क्या होगी, मध्यम होगी। जब पोषक की उपस्थिति मध्यम है तो उत्पादकता भी क्या होगी, मध्यम होगी, ठीक है, उत्पादकता भी क्या होगी, मध्यम होगी। अब यहाँ पे जो ऑक्सीजन है, अब यहाँ पे ऑक्सीजन की बात जैसे हम कर रहे हैं तो ऑक्सीजन क्या है दोस्तों? अब जैसे जो आपका ओलिगोट्रॉफिक था, क्या ओलिगोट्रॉफिक से ऑक्सीजन की उपलब्धता यहाँ पे ज्यादा है? क्योंकि उत्पादकता भी ज्यादा है, पोषक भी, पोषक जो आपके तत्व हैं या न्यूट्रिएंट्स हैं वो भी क्या है, मीजोट्रॉफिक में ज्यादा है। तो ऑक्सीजन की उपलब्धता क्या होगी दोस्तों? ज्यादा होगी। <laughs> नहीं भाई, ऑक्सीजन की उपलब्धता यहाँ पे कम होगी, क्योंकि जब उत्पादकता ज्यादा होगी, जाहिर सी बात है जो मेटाबॉलिज्म है या जो प्रजनन है उसके लिए भी क्या करना पड़ेगा, ऑक्सीजन जो है इनहेल करना पड़ेगा, या ऑक्सीजन का क्या होगा, ऑक्सीजन का शोषण होगा या अवशोषण होगा, किसके किसके द्वारा, न्यूट्रिएंट्स के द्वारा या वहां पे रहने वाले जो जलीय जीव हैं उनके द्वारा। और यहाँ पे जो जीवों की उपलब्धता है वो क्या होगी, वो ज्यादा होगी, ठीक है, जीवों की उपलब्धता मध्यम होने वाली है, ठीक। अब ये तो ठीक है, उत्पादकता की बात कर ली, पोषक की बात कर ली, ऑक्सीजन की बात कर ली और जीवों की उपस्थिति की बात कर ली, सब में मध्यम है, केवल क्या है, ऑक्सीजन की उपलब्धता कम है यहाँ पे, ठीक है, ऑक्सीजन की उपलब्धता कम है। अब सूर्य के प्रकाश की बात कर ली जाए तो यहाँ पे सूर्य के प्रकाश की उपलब्धता क्या होगी, वो भी कम होगी या मध्यम होगी। वो जैसे जिस तरह से आपके जो आपका पहला प्लग क्या था, ओलिगोट्रॉफिक था, उसके अनुसार या उसके आधार पर देखा जाए तो आपके मीजोट्रॉफिक में जो उपलब्धता थी प्रकाश की वो क्या थी, कम थी, ठीक। अब फिर क्या होगा दोस्तों, अब बात कर ली जाए किसकी, मीजोट्रॉफिक की पारदर्शिता की। पारदर्शिता की बात कर ली जाए, पारदर्शिता कैसी होगी, साफ नहीं होगा पानी, पानी साफ नहीं होगा, याद रखिएगा। पारदर्शिता कम होगी, यानी कि पानी जो है वो आपका क्या हो दिखेगा, पानी हरा दिखेगा, ठीक है, पानी हरा दिखने वाला है। जो आपका मीजोट्रॉफिक है उसमें पानी क्या दिखता है, हरा दिखता है। और यह जो पानी है ये पीने योग्य नहीं है, ठीक है। ये जो पानी है यानी मीजोट्रॉफिक झील का जो पानी है वो पीने योग्य नहीं है, न्यूट्रिएंट्स ज्यादा है वहां में, क्या है, ऑक्सीजन की उपलब्धता कम है और पानी जो है वो क्या है, स्वच्छ नहीं है या साफ नहीं है, ठीक है। अब हम तीसरे नंबर की बात कर लें अपने यूट्रॉफिक की, यूट्रॉफिक की बात कर लें। अब इस तरह की झीलें जो है भारत में क्या है, बहुत पाई जाती हैं, जो आपका मीजोट्रॉफिक है, इस तरह की झील क्या है दोस्तों, भारत में काफी मात्रा में पाई जाती हैं। अब हम बात कर लें किसकी, हम यूट्रॉफिक की बात कर लें। अब यूट्रॉफिक की बात कर लें तो यहाँ पे उत्पादकता क्या होगी दोस्तों, उत्पादकता क्या होगी? सर्वाधिक। ठीक, क्यों होगी? क्योंकि जो पोषक तत्व हैं उनकी उपलब्धता क्या है? ज्यादा है। जो न्यूट्रिएंट्स हैं उनकी उपलब्धता ज्यादा है। और किसकी बात कर ली जाए? बात कर ली जाए आपके सनलाइट की। सनलाइट की बात कर ली जाए तो इसकी उपलब्धता क्या है? कम होगी कि ज्यादा होगी? बताइए, कम होगी कि ज्यादा होगी? सनलाइट की उपलब्धता क्या होगी दोस्तों? कम होगी। ठीक है, क्यों? अभी आगे बताऊंगा क्यों। और यहां पर जो जीव हैं वो क्या होंगे? उनकी जनसंख्या ज्यादा होगी कि कम होगी? ज्यादा होगी। ठीक, अब यहां पे ऑक्सीजन की उपलब्धता, अब इसकी बात कर ली जाए तो यहां पे ऑक्सीजन जो है वो क्या होगा? ऑक्सीजन वो क्या होगा? बहुत कम मात्रा में उपलब्ध होगा। याद रखिएगा, बहुत कम मात्रा में उपलब्ध। जो आपका यूट्रोफिक है, यहां पे अगर इस प्रकार की झील है आपकी, तो यहां पे ऑक्सीजन की मात्रा क्या होगी? कम होगी। जो आपके यहाँ पे घोलित ऑक्सीजन यानी कि डिसॉल्व ऑक्सीजन की बात कर रहा है, ठीक है, डीओ की बात कर रहा है, इसमें क्या होगा? आपके घोलित ऑक्सीजन की मात्रा कम होगी। क्यों कम होगी? क्योंकि यहाँ पे जो जीव हैं उनकी संख्या में क्या हो गई है? बढ़ोतरी हो गई है। वो भी क्या कर रहे हैं? उपयोग कर रहे हैं ऑक्सीजन का। और साथ ही साथ यहाँ पे क्या पाए जा रहे हैं आपके अपघटक। ठीक है, यहाँ पे क्या पाए जा रहे हैं? अपघटक पाए जा रहे हैं। तो अपघटक भी क्या करते हैं कि वो जब मृत जो वहां पे जीव चाहे ऑर्गेनिज्म है अगर सा उस झील में, तो उनको भी तोड़ेंगे वो, भाई कार्बनिक पदार्थ में तोड़ते हैं ना, तो उससे क्या होता है? कार्बन डाइऑक्साइड का निष्कर्षण होता है और उनको तोड़ने के लिए क्या चाहिए? ऑक्सीजन चाहिए। ठीक है, इसलिए यहाँ पे क्या होगा? ऑक्सीजन की उपलब्धता कम होगी और यहाँ का जल जो है वो क्या होगा? वहां यहाँ का जल दूषित माना जाएगा, यानी आपके पीने के लिए, आपके स्वास्थ्य के लिए या वहां के जो एक्वेटिक इकोसिस्टम है उसके लिए क्या है? खराब है। ठीक है, यानी कि वहां पे अब उत्पादकता या फिर जो आपकी आ, देखा जाए न्यूट्रिएंट्स में कमी होने वाली है। ठीक, एक समय के बाद कमी हो जाएगी। चलिए अब देखें क्या सुपोषण। ठीक है, सुपोषण के बारे में जान लीजिए कि भैया सुपोषण होता क्या है। ठीक है, ये क्या इसको बोलते हैं? सुपोषण।
सुपोषण, ठीक है, यूट्रोफिकेशन यानी कि सुपोषण। सुपोषण क्या है दोस्तों, आपने पढ़ रखा होगा या जान रहे होंगे। बहुत बार आपने सुना कि इस झील में क्या हो गई, बहुत सारी जलकुंभियाँ आ गई, या बहुत ये झील जो है क्या हो गया, शैवाल से पट गई, या इस, इस झील में जो है शैवालों ने पूरा ढक लिया झील को। बहुत सुना होगा ये आप न्यूज़पेपर में आपने या फिर अपनी किताबों में पढ़ा होगा। तो जो आपका सुपोषण है यह वह प्रक्रिया है जिसमें एक जल निकाय में पोषक तत्वों से क्या हो जाए, या जब जो एक जल निकाय है वो पोषक तत्वों से फुलफिल हो जाए या भर जाए या समृद्ध हो जाए, ठीक है, यह परिघटना है। और इससे क्या होगा दोस्तों, इससे होगा कि उसमें जो रहने वाले साधारण पौधे हैं उनका क्या होगा, भरपूर विकास होगा, ठीक है, भरपूर विकास होगा, क्योंकि उनको भाई पोषक तत्व तो मिल रहे हैं। पोषक तत्व तो मिलेगा तो भैया वो क्या करेंगे, अपनी जनसंख्या में वृद्धि करेंगे, वृद्धि करेंगे, मजबूत होंगे। और फिर जो उसमें शैवाल हैं, प्लवक हैं, वो क्या करेंगे, विस्फोट करेंगे, ठीक है। अगर शैवालों की संख्या बढ़ रही है या उसमें रहने वाले जो एक तरह से देखा जाए जो प्लवक हैं, फाइटोप्लैंक्टन्स हैं, उनकी संख्या बढ़ रही है अगर किसी झील में, तो ये जान लीजिए कि वहां पे क्या हो रहा है, वहां पे यूट्रीफिकेशन, यूट्रोफिकेशन हो रहा है, यानी कि आपका जो सुपोषण है उसकी परिघटना वहां पे स्टार्ट हो गई है, ठीक। अब क्यों जो है, अब इसको जो आपका यूट्रोफिकेशन है इसको एक गंभीर समस्या के रूप में माना जाता है, बता सकते हैं, क्योंकि ये इतनी बड़ी समस्या है दोस्तों कि यह पूरे के पूरे लेक इकोसिस्टम को या एक बड़े झील को डेड जोन बना सकती है। इसलिए ये क्या है, आपके पर्यावरण के लिए बहुत गंभीर सिस्टम, जो आज तरह से देखा जाए तो बहुत गंभीर चिंता का विषय माना जाता है। अब इसमें क्या होता है कि जब सुपोषण होगा तो पानी की गुणवत्ता क्या होगी, वो खराब होगी या उसमें गिरावट आएगी, और जल निकायों में जो घुलित ऑक्सीजन है या जो डिसॉल्विंग ऑक्सीजन है वो क्या होगा, कम होगा। भाई जब वृद्धि होगी तो वृद्धि करने के लिए ऑक्सीजन चाहिए ही चाहिए ना, तो वो जल में जो ऑक्सीजन घुली हुई है वही तो एब्जॉर्ब करेंगे। और जब केवल जो प्लवक हैं आपके या जो आपके शैवाल हैं, जो साधारण पौधे हैं, जो आपका एक तरह से वाटर इकोसिस्टम है उसमें पाए जा रहे हैं, जो आपका लेक इकोसिस्टम है उसमें पाए जा रहे हैं, तो उसमें जो रहने वाले और ऑर्गेनिज्म हैं उनके लिए ऑक्सीजन की मात्रा कम हो जाएगी। एक समय के बाद क्या होगा कि ऑक्सीजन, जो घुलित ऑक्सीजन है, डिसॉल्व ऑक्सीजन है, वो बचेगा ही नहीं। तो इससे क्या होगा, इससे होगा आपका जो वो क्षेत्र है वो क्या हो जाएगा, डेड जोन बन जाएगा। क्या बन जाएगा दोस्तों? डेड जोन बन जाएगा आपके, डेड जोन। ठीक, चलिए अब सुपोषण देखिए किस तरह से होता है। जैसे कि आपने देखा जाए तो एक नाइट्रोजन बात, बात करिए, नाइट्रोजन की बात कर लें, नाइट्रोजन और जो फॉस्फेट है ये क्या है दोस्तों, आपके उर्वरक है, ठीक है। ये भाई अपने फसलों की अधिक उत्पादकता के लिए तो आप यूज करते ही करते हो। अब जब बारिश होगी तो वहां से पानी बह के कहीं जाएगा, जो बड़ी बड़ी वाटर बॉडीज हैं आपकी वहां से वहां तो जाएगा ही ना। अब ऐसा नहीं है कि पानी जो है बारिश हुई या आपने खेतों में पानी लगाया तो पानी क्या खेतों से कटता नहीं है? कटता है भाई। बारिश हुई तो क्या खेतों से पानी बाहर नहीं जाएगा? जाएगा। तो उस खेत में पड़े हुए जो उर्वरक हैं वो भी क्या करेंगे, बाहर जाएंगे। वो आपके कहाँ जाएंगे? वाटर बॉडी में। वाटर बॉडी में जब जाएंगे तो जो यहाँ पे एल्गी हैं इनको क्या मिल जाएगा, न्यूट्रिएंट्स मिल जाएंगे या पोषक मिल जाएगा। इसके आधार पर ये क्या करेंगे, वृद्धि करेंगे, यानी कि सारे के सारे क्षेत्र में ये फैल जाएंगे। दिन दूना रात चौगुनी रूप से वृद्धि करते हैं ये लोग। और वहां पे जो ऑक्सीजन पाई जाएगी, जैसे अब हमने किसकी बात करी, नाइट्रोजन फास्फेट की बात कर दी, फिर किसकी बात कर लें, घरेलू कचरे की बात कर लें, ठीक है, घरेलू कचरे की बात कर लें या औद्योगिक कचरे की बात कर लें। औद्योगिक जो आपका कचरा है वो भी क्या होता है दोस्तों, वो भी वाटर बॉडीज में अगर मिलता है तो वहां पे क्या क्या इफेक्ट डालेगा, वहां पे जो है सुपोषण यानी यूट्रोफिकेशन की जो एक तरह से फंक्शन है वो क्या करेगा, स्टार्ट कर देगा या क्रिएट करेगा, और उस वाटर बॉडी को क्या बना देगा, डेड जोन। ठीक है, तो अब जैसे बात करते हैं सुपोषण की, तो भाई ये कितने प्रकार का होता है ये भी देखा जाए। सुपोषण तो हमने देख लिया किस तरह से होता है, जो आपका घरेलू कचरा है, जो आपका इंडस्ट्रियल कचरा है, या जो देखा जाए जो उर्वरक है, ये भी क्या है, सुपोषण की क्रिया में बहुत महत्वपूर्ण जो है भूमिका निभाते हैं या योगदान देते हैं। और सुपोषण को क्या माना गया है, एक गंभीर पर्यावरणीय जो चिंता का विषय है उसको माना गया है। ठीक, तो अब जो बात करते हैं हम क्या टाइप्स ऑफ यूट्रोफिकेशन की, यानी कि जो आपके सुपोषण है उसके कितने प्रकार होते हैं। दो प्रकार का होता है बेसिकली, तो इसको हम कल समझेंगे, सुपोषण के प्रकार, उससे होने वाली और जो परिघटनाएं हैं, भाई सुपोषण क्या इफेक्ट पड़ेगा, ये सब चीजें हम कल देखेंगे और कल बहुत अच्छी अच्छी जानकारियां देंगे। कल हम बात करेंगे नेशनल ओशियनिक जो आपका एटमॉस्फेरिक एडमिनिस्ट्रेशन है उसकी बात करेंगे, उसकी डेटा की बात करेंगे।
तब हम दिखाएँगे, तब बताएँगे कि जो आपका ये सुपोषण है या जो यूट्रोफिकेशन है, वो क्यों पर्यावरण के लिए इतना गंभीर जो समस्या है माना जाता है। ठीक है? तो आज के लिए दोस्तों इतना ही काफ़ी है। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार। ठंडी से बचे रहिए। दिल्ली का तापमान 1.9 डिग्री सेल्सियस। धन्यवाद।